ये अलग अलग कर। नमस्कार, सिटी चौबीस चैनल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी सोनी। लगातार जो है सोनाली फोगाट की तरफ से सोलह लोगों पर एफ I R दर्ज करवा दी गई है। सोनाली फोगाट ने कुछ ही समय पहले, जी हाँ, भाजपा की नेत्री सोनाली फोगाट ने कुछ ही समय पहले एक भड़काऊ बयान दिया था, जिसके अंदर उन्होंने लाइव आकर के सीधा कहा था आम जनता को कि तुमने क्या उखाड़ लिया, दुष्यंत चौटाला यहाँ पर आकर के चले गए। लेकिन दूसरी तरफ जब रवि जाट का मामला होता है, एक समाज सेवी का मामला होता है, तो पुलिस उसके ऊपर एफ I R दर्ज करवा रही है। लेकिन अगर बात की जाए भाजपा नेत्री की तो उनके ऊपर एफ I R दर्ज नहीं करवाई जा रही। इसी को लेकर के आज एफ I R दर्ज कराने के लिए मनोज राठी यहाँ पर पहुंचे हैं। चलिए जानते हैं उनके पास चल करके कि आखिरकार ऐसा मामला क्या हुआ कि भाजपा नेत्री के ऊपर एफ I R दर्ज नहीं हो रही है, स्पेशल मनोज राठी को यहाँ पर आना पड़ा है।
विरोध करा था। लेकिन मजे की बात ये रही कि दो तारीख को दो तारीख को सोनाली फोगाट ने एक बयान दिया कि भाई दुष्यंत चौटाला आए, दुष्यंत चौटाला आए और आने के बाद उसने अपने सारे प्रोग्राम करे, तो भाई किसानों ने क्यों उखाड़ लिया? बोला किसानों ने क्यों उखाड़ लिया? इस प्रकार का बयान उसने दिया, बड़ा बेहुदा बयान था और वो बयान जो है किसानों को भड़काने के लिए बयान दिया गया था ताकि किसान भड़क के और भाई शहर में कोई नुकसान करें, अहिंसा फैलावें और सरकार इस मौके का फायदा उठा के इस आंदोलन को कुचलें। उसने किसानों को भड़काने के लिए बयान दिया, सारी दुनिया ने सुना, वकीलों से भी हमने सलाह करी और हमने पुलिस को मौखिक तौर पर बताया कि भाई इस पर आप खुद संज्ञान लेके कार्रवाई करो, या बीजेपी के अभिनेत्री किसानों को भड़काना चाहे है और भड़का के किसानों का लठ बजवाना चाहे है। और भाई इससे बड़ी बात है, लेकिन पुलिस ने मुकदमा दर्ज नहीं करा उसके खिलाफ है, लेकिन रवि आजाद के खिलाफ पुलिस ने एक मिनट में संज्ञान लेते हुए मुकदमा दर्ज कर लिया। एक मिनट में बोला जी बिना शिकायत के, किसी ने शिकायत नहीं दी, पुलिस ने खुद शिकायत दे के रवि आजाद पर मुकदमा दर्ज कर लिया, जबकि सोनाली फोगाट पर दर्ज नहीं करा। क्यों? क्योंकि रवि आजाद तो किसान नेता है और सोनाली फोगाट जो है, सोनाली फोगाट वो वो एक बीजेपी की नेता है। बीजेपी की नेता होने के कारण उस पर मुकदमा दर्ज को नहीं होया और रवि आजाद पर मुकदमा दर्ज हो गया। आज हम उस अभिनेत्री की जो बेलगाम है, और मैं तो कहूंगा बार बार कहता है जिसने सारा पाउडर महंगा कर दिया देश का, वह बंबई तक आंड आई, अपना सारा सौदा छोड़े आंड है। वह अभिनेत्री ने एक शिकायत दे दी थाने में छोटी सी, बोला जी मेरा कमेंट लिख दिए, और उस बात के ऊपर पुलिस ने एफ I R कर दी। बड़ी सोचने की बात है, बड़ी समझने की बात है कि हिसार पुलिस के लिए कि जिस अभिनेत्री ने भड़काऊ बयान दिया उसके खिलाफ तो मुकदमा दर्ज नहीं करा, उसके विपरीत उन लोगों पे पर्चा दर्ज करने का काम करा है जो लोग उसको उसके खिलाफ बयान दे रहे थे, उसके बयान का काउंटर कर रहे थे, बोले कि मेरे खिलाफ कमेंट कर दिया जी। इसका मतलब तो बीजेपी के नेताओं के खिलाफ किसी को बोलने का अधिकार नहीं है। जो भी सोनाली फोगाट के खिलाफ बोलेगा, हिसार का कप्तान उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर देगा। मैं हिसार के कप्तान की बात भी सुनूं था, बोला जी हाँ उसने शिकायत दी और हमने I T act में मुकदमा दर्ज कर दिया। आज मैं एस पी साहब को ये बताना चाहूँ कि हमने भी शिकायत दी है, क्या हमारी शिकायत पर भी मुकदमा दर्ज करोगे सोनाली फोगाट को या नहीं करोगे?
किन विषय को लेकर?
भाई सबसे बड़ी बात यह है, सबसे बड़ी बात यह है कि बीजेपी के नेताओं पर मुकदमे दर्ज नहीं होने लग रहे हैं। आपके विधायक देख लो, सरेआम धरना देंगे, आज तक उन पर मुकदमा दर्ज को नहीं हुआ। तो आज इसी बात की शिकायत देने के लिए आए थे, पूछो क्यों?
सर आप कह रहे हैं कि विधायकों के ऊपर मुकदमा दर्ज नहीं हुआ। जब डी आई जी बलवान सिंह राणा पहुंचे थे, जब मैंने उनसे यही पूछा तो उन्होंने कहा कि लॉकडाउन उस वक्त था ही नहीं।
शायद बलवान सिंह राणा जो हमारे डी आई जी साहब हैं, उनकी याददाश्त कमजोर हो गई है, उनकी याददाश्त कमजोर हो गई है। लॉकडाउन भी था, धारा एक सौ चौवालीस भी थी, और बात सुन लो, अगली बात और बताऊं मैं आपको, कोविड भी था, कोविड की धारा भी थी, और फिर भी अगर डी आई जी साहब यह बात कहें हैं तो कोई बात नहीं, अगर पुलिस मुकदमा दर्ज नहीं करेगी तो हम न्यायालय का सहारा लेंगे और वहां उनसे भी ये बात पूछेंगे कि उस दिन लॉकडाउन था या ना था, वो कोर्ट में बताने का काम करेंगे। मैं साफ शब्दों में डी आई जी साहब को ये बात बताना चाहूँगा कि या तो अपनी याददाश्त को मजबूत कर लो और इन विधायकों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करो। इसी प्रकार इस सोनाली फोगाट पर भी शायद मुकदमा दर्ज न हो, क्योंकि अभिनेत्री है बीजेपी की और बीजेपी के नेताओं पर कमे लागा है कि मैंने मुकदमा दर्ज ये लोग करने का काम करेंगे जी।
क्या मानते हैं कि प्रशासनिक अमला जो है बीजेपी के कार्यकर्ता और नेताओं को कुछ खास सुविधाएं दे रहा है?
ऐसे जी ये बिल्कुल सत्य बात है, बीजेपी के नेताओं की मदद करने लाग रहा है सरकारी अमला। सरकारी अमला तो बीजेपी का ही है, मैंने मान लो। देखो एक बात स्पष्ट है भाई, किसी बीजेपी के नेता के खिलाफ आप शिकायत दे दो, जायज शिकायत है, मुकदमा दर्ज को नहीं होवे। कोई बीजेपी का नेता छोटी सी पर्ची पकड़ाया हो, पुलिस बाजी जाएगी और मुकदमा दर्ज कर देगी। इसका उदाहरण आपका सामने है। हमने पुलिस को शिकायत दी, विधायकों के खिलाफ मुकदमा दर्ज को नहीं होया। हमने पुलिस को बताया कि सोनाली फोगाट ने भड़काऊ भाषण दिया है, मुकदमा दर्ज को नहीं होया। इसके विपरीत रवि आजाद के ऊपर तुरंत मुकदमा दर्ज होया। इसके विपरीत सोनाली फोगाट ने एक छोटी सी दरखास्त दी कि मेरे को किसी ने गलत कमेंट कर दिया, मेरे खिलाफ किसी ने बयान दे दिया। इसका मतलब सोनाली फोगाट के खिलाफ कोई बयान नहीं दे सकता, उनके खिलाफ हिसार पुलिस ने मुकदमा दर्ज करने का काम किया है। ये देखो, इसे कहते हैं तानाशाही। सरे सरे आम हरियाणा के अंदर बीजेपी की गुंडागर्दी चलने लग रही है और बीजेपी गुंडागर्दी हरियाणा पुलिस से करवाने का काम करने लग रही है। मेरा स्पष्ट शब्दों में आरोप है कि आज हरियाणा पुलिस आम जनता के लिए नहीं, बीजेपी नेताओं के लिए काम करने का काम करने लग रही है। ये साफ आपके सामने है और मैं उदाहरण दे के आपको बताने लग रहा हूं जी।
जिस प्रकार आप कह रहे हैं कि जो हरियाणा की पुलिस है ये बीजेपी के नेताओं के लिए कार्य कर रही है, तो बीजेपी नेत्री के खिलाफ क्या कार्रवाई हो पाएगी जिसकी शिकायत आज आप देने आए हैं?
देखो, हमने शिकायत देना हमारा काम है, हमने विश्वास कम है, फिर भी हमने नु मानना है कि आई जी हिसार जो अब नए अफसर आए हैं, ईमानदार अफसर हैं, शायद वो संज्ञान लेके मुकदमा दर्ज करवा देंगे। अगर नहीं मुकदमा दर्ज होया तो हम न्यायालय में जाएंगे जी भाई साहब, न्यायालय से मुकदमा दर्ज करवाएंगे। लेकिन ये साफ है कि बीजेपी के साथ अगर कोई आज है तो हरियाणा पुलिस कंधे से कंधा मिला के खड़ी है। इसके उदाहरण मेरे पास हैं, एक नहीं दस उदाहरण देने के लिए तैयार हूं। और मैं तो सरकार से साफ बताऊंगा कि ये तानाशाही जो है आपकी लंबी चलने वाली नहीं है। ये हिसार की पूरे हरियाणा की जनता देखने लग रही है कि बीजेपी की गुंडागर्दी अब आगे नहीं चलेगी। जनता में फिर आपको आना पड़ेगा और जनता अब की बार आपका स्वागत फूलों से नहीं जूतों से करने का काम करेगी।
जी, कर्मों और धर्मों धर्मों पर जो हमला हुआ उसके बारे में क्या कुछ कहना चाहेंगे?
ऐसे है, मैंने तो पहले भी बताया था, एक दिन पाँच सौ रुपया का मामला था भाई, अड़े चलान काटा और पाँच सौ रुपये कौन दिए। मैं तो साफ शब्दों में मैंने उस दिन बताया था कि कर्मों और धर्मों बीजेपी के आदमी है भाई, बीजेपी के आदमी आके चलान के पीछे कौन लग गए। और ये बात अब साबित होगी, इसके फालतू के कहना लग गया था। जो भी काम होया वो जो देखो, जो भी काम उनके खिलाफ होया, देखो मैं हिंसा के तो खिलाफ हूँ भाई, पिटाई पुटाई नहीं करनी चाहिए, उनका विरोध करना चाहिए और काले झंडे दिखाने चाहिए।
किसानों पर जो।
और पत्रकारों से मैं आस रखूंगा कि निष्पक्ष सभी की खबर दिखाओ, चाहे वो बीजेपी की हो चाहे वो भाई विपक्ष के हो। हाँ,
मनोज जी, एक बात आ रही है, कहा जा रहा है बॉर्डर पे किसान नहीं मजदूर हैं, किराए पे लाए गए मजदूर हैं किसान, ये नेता बीजेपी के नेता आरोप लगा रहे हैं।
ये बीजेपी के नेता तो बावड़े हो रहे हैं, उल्टे काम करते आंडे हैं, इन लोगों ने तो उल्टे काम करे हैं। तो आपका सामने देख लो, एक बीजेपी की नेत्री के दरखास्त देते ही मुकदमा दर्ज आम लोगों के ऊपर, और उसके खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज कौन करना, तो सरेआम सरेआम जिसने भड़काऊ भाषण दिया उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं। विधायकों ने सरेआम धरना दिया, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं।
वही विधायक कहते हैं दो गज की दूरी, और वही विधायक धरना प्रदर्शन करते हैं, इसको क्या कहेंगे आप?
यह तो दिखाना चाहो, हाँ ये डबल मुंह के मगरमच्छ हैं, उनके दो मुंह हैं, एक मुंह तो मीठी बात करे और दूसरा मुंह तो जनता को निगलन का काम करने लाग रहे हैं। इनका तो एक ही काम है भैया, बीजेपी के हिसार के खासकर नेताओं का, कि जगह जगह तक कमीशन इकट्ठा करना, माल इकट्ठा करके अपना घर भरना।
यहाँ का जो विधायक है, यहाँ का जो मेयर है और यहाँ पास लगता अपना रणबीर गंगवा जी है, अंत पूछो ठाके हिस्ट्री, पहले उनका के जुगाड़ था और आज उनका जुगाड़ कड़ा पहुंच गया भाई। यो माल पानी कहाँ से आ गया, मेरे समझ में नहीं आई। रणबीर गंगवा को फैक्ट्री थोड़ी चल है, बताओ रणबीर गंगवा मेरी कौन सी फैक्ट्री है? डॉक्टर साहब बताओ है भी डॉक्टर साहब का कोई हॉस्पिटल चलता हो, डॉक्टर साहब को प्रैक्टिस करता हो या डॉक्टर साहब कोई और कड़े तक कमाता हो, बताओ है। यो माल जो कान लग रहा है, उनके भिन्ने के लाखों रुपए जो खर्चे हैं वो सारे लूट मार से आने लग रहे हैं। हिसार में मंथलियां इकट्ठी करी जाने लग रही हैं, हिसार को लूटा जाने लग रहा है। चारों तरफ से ये बीजेपी के नेता हिसार को खोखला करने का काम करने लग रहे हैं।
नागौरी गेट पे बीजेपी नेताओं के द्वारा एक धरना दिया गया जहां पर बिजली की जो व्यवस्था है वो चोरी से की गई, जिसका मुद्दा बहुत ही ज़्यादा उठा था, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हो पाई। इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
ऐसे है जी, कार्रवाई करने वाले अफसरों की बदली तुरंत प्रभाव से बीजेपी के नेता करवा देंगे। एक मिनट भी को लगाओ भाई साहब, बोरिए बिस्तर आग लगे बाहर पड़े पाओगे, डरते कौन कराने के खिलाफ कार्रवाई। ये डरे हुए हैं सारे कर्मचारी, डरा रखे बीजेपी के नेताओं को, बीजेपी के नेताओं ने। बीजेपी के नेता सरेआम लाइसेंस लेके गुंडागर्दी करने लग रहे हैं, सरेआम लाइसेंस लेके गुंडागर्दी। मैं तो इनको गुंडे बताऊंगा जी।
सरदाना जी, आपसे भी जानना चाहेंगे, आप आज आप लोग यहाँ पहुंचे हैं, किस तरह का रिस्पॉन्स आपको यहाँ पर मिला है जी की तरफ से?
आई जी साहब तो मिले नहीं थे, उनके रीडर साहब मिले हैं। हमें उम्मीद है कि आई जी साहब बढ़िया आदमी हैं, इन्होंने पहले भी हमारे को <coughs> मदद की है अच्छे काम के लिए।
हाँ जी
रही बात <coughs> ये बीजेपी नेताओं की, हमने आज से छः तारीख को सिटी थाना में एक दरख्वास्त दी थी इनके खिलाफ। ये जो धरना लगा के बैठे थे उसके खिलाफ हमने वो दरख्वास्त दी थी। अभी तक पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं करी। उसके अलावा उसके बाद हमने अनिल विज को, सी एम को, आ, सेक्रेटरी, होम सेक्रेटरी को, सबको जो है शिकायतें करी है, लेकिन कोई इनको कोई असर नहीं हो रहा। यहाँ तो दो तरह के कानून बनाए जा बने हुए हैं। कोई आम आदमी अगर कानून का उल्लंघन करे तो उसको तो पकड़ के भीतर कर दे हैं, और इनके लिए इंक्वायरी कर रहे हैं, जबकि हमने उसके अंदर इनको डी वी डी दी है, उस पूरी वीडियो दी है, फोटोज़ दी है, इन्होंने कोई कार्रवाई नहीं करी। अगर नहीं करेंगे तो हम कोर्ट में जाएंगे और एस एच ओ को पार्टी बनाएंगे उसमें।
जी। रेमडेसिविर जो इंजेक्शन था उसकी आ, कहीं ना कहीं जो कालाबाजारी हो रही थी, इसका स्टिंग ऑपरेशन आपकी टीम ने किया था, आ, उसके बाद भी कई जगह छापामारी हो रही है, अभी भी वो चल रहा है, क्या कहना चाहेंगे?
हाँ जी, हाँ जी।
रेमडेसिविर की कालाबाजारी अभी भी चल रही है, क्या कहेंगे?
अब ये सरकार चाहे या पुलिस चाहे तो मंदिर के बाहर से चप्पल चोरी नहीं हो सकती।
जी
ये सरेआम हो रहा है काम, ये बिना इनकी शय के नहीं हो रहा, इन्हीं लोगों की शय से हो रहा है, ठीक है ना।
जी
इन्होंने इससे पहले कभी खुद छापा नहीं मारा।
जी
जो पहला छापा मारा गया है वो जनता के सहयोग से मारा गया है। दूसरा जो पकड़े गए हैं वहाँ चौदह सेक्टर वाले, वो कोई एच I you के डॉक्टर हैं, उनकी शिकायत पर उनको उसके लिए भी हाई कोर्ट ने आदेश दिए हैं।
जी बिल्कुल
अदरवाइज इन्होंने कुछ नहीं किया, उसने शिकायतें करी हैं, कोई काम नहीं हुआ। हाई कोर्ट के आदेश आए हैं जब जाके इन्होंने उस पर एफ I R launch करके वो पकड़ा है।
सरदाना जी, बात आती है, बार बार कहा जाता है कि कालाबाजारी बंद कर दी गई है, पुलिस द्वारा ही कहा जाता है। हर रोज नए नए रेमडेसिविर के लगाई हैं, आप नए नए देखा जाता है कि गैंग मिल रहे हैं, इसके बारे में क्या कहेंगे?
आप इस इंजेक्शन को छोड़ो भाई साहब, सिर दर्द की दवाई ले लो जाके, आज वही डबल रेट में मिल रही है।
हम्म हम्म
क्या कर रहे हैं ड्रग इंस्पेक्टर, क्या कर रही है यहाँ की पुलिस?
पर पुलिस दावा देती है हमने कंट्रोल कर लिया है, मगर कालाबाजारी कहीं ना कहीं रुक नहीं रही है।
पुलिस पुलिस जिस चीज़ को छुपाना चाहती है ना, उसके बारे में ज़्यादा कहती है कि हमने ये कर दिया, हमने बढ़िया कर दिया इसके लिए।
हम्म
पुलिस का तो सिस्टम ही उल्टा है।
देखो, पुलिस का मामला उल्टा है। मैं तो इस सरकार ने एक बात बताना चाहूंगा, अगर ये गांव वाले डॉक्टर ना होते ना, जिनको ये झोला छाप कवे हैं भाई साहब, सरकार पड़ जाती। मैं मानू खट्टर साहब तो हमारा हरियाणा छोड़ के बाद जाता और ये बाकी पावे को नहीं आ रहे। क्यों? क्योंकि ये हॉस्पिटलों के सामने लाइन इतनी बड़ी लग जाती और गरीब आदमी तो तो इलाज पहुंचाए को नहीं आ रहे। ये गामा के डॉक्टर जो हैं अन्य हजारों मरीज गामा में ठीक करे हैं पाँच सौ रुपया में, सात सौ रुपया में, और आड़े किसी प्राइवेट हॉस्पिटल वाले का फंस जाओ दस दस लाख रुपये बिल दे दस दस लाख रुपये। और सरकारी अस्पताल में तो आपने देखो ये हाल बुरा है, वहाँ तो आज ही बुरा हाल है। अगर सारी जनता जो बीमार होने वाली गामा में दवाई लेने की बजाय शहर में आ जाती तो मैं मानू हूँ कि शहर में पैर टेकने जगह नहीं होती भाई साहब, लाखों आदमी मरते और इनका जिम्मेवार कौन होता? मनोहर लाल खट्टर जी। मैं तो खट्टर साहब से प्रार्थना करूंगा कि ये जो गामा में डॉक्टर बैठे हैं इनको लाइसेंस दे दो और ये अपने क्लिनिक बना लेंगे और थारी बेइज्जती होने तक बच जाएगी। ऊपर तो न पकड़े और है गामा वाले डॉक्टर ये इंस्पेक्टर वगैरह जाके नुका पीछे मांगा हमने दो बोले पैसे। सबसे सस्ता इलाज अगर आज किसी ने कराया है तो ये गामा में डॉक्टर बैठे हैं, कॉलोनिया में छोटे डॉक्टर बैठे हैं, उन लोगों ने लोगों की जान बचाई है, न कि ये बड़े बड़े जो हॉस्पिटल है इन लोगों ने या बड़े बड़े सरकारी हॉस्पिटलों ने, या फिर मैं सरकार को कहूँगा सरकार का कोई रोल नहीं है किसी की जान बचाने में। भाई किसी की जान बचाई है तो छोटे डॉक्टर ने बचाई है, रुपये भी बचाई है और जान भी बचाई है भाई साहब।
राठी साहब, एक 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 आखिरी सवाल, कहा जाता है कि इतने बड़े बड़े डॉक्टर्स हैं एम्स में, इतने बड़े बड़े डॉक्टर्स हैं, अगर डॉक्टर्स को पता था कि ये सेकंड वेव आने वाली है तो फिर क्यों नहीं तैयारियां करी और एकदम से कोरोना सौ गुना बढ़ गया?
अरे बेरा तो उन्होंने सारा न रहा है, डॉक्टर ने भी बेरा था, सरकार ने बेरा था, लेकिन उनका खुद का पेट भरेंगे जब ये जनता का भला करेंगे। ये लोग ये भ्रष्ट हैं, हरियाणा को लूटन लाग रहे हैं भाई साहब। पीएम केयर फंड का अरबों रुपए लूट की खा गए और मेरे ना पैसा गया है खड़ा है। मारा ऑक्सीजन के प्लांट कौन लग गया कने, वेंटिलेटर तक का आए कोनी, वो इतना खरबों रुपए अरबों खरबों रुपए पैसा आया कड़ा गया, कोई हिसाब मंगनिया है कोनी। खट्टर साहब का तो जुगाड़ कोनी पूछण का भाई पिछड़े कड़ा गए, मना नू लगा है और किसी का भी हिम्मत कोनी। कोई एक आधा उद्धव ठाकरे जैसा ममता बनर्जी जैसी पूछे उनके खिलाफ सी बी आई जांच, अरविंद केजरीवाल पूछे तो उसके खिलाफ जांच। तो इसलिए भाई सारा माल गोलमाल है और सारी सरकार गोलमाल है, जो पूरा माल खच्चन लाग रहे हैं, लंबी लंबी गाड़ियां में घूमन लाग रहे हैं और मौज काटन लाग रहे हैं भाई साहब।
तो आप क्या कहना चाहेंगे आज जो हालात हैं, इन हालात को कैसे लें?
इस हालात में मैं कहूंगा कि बीजेपी सरकार पूर्ण रूप से फेल है भाई साहब, बीजेपी सरकार पूर्ण रूप से फेल है, खत्म हो गई है सरकार।
हम्म
तो ये
इनने गुंडागर्दी शुरू कर दी है।
तो ये हमारे साथ अभी Manoj rathi थे, जिन्होंने साफ तौर के ऊपर कहा कि किसी भी भाजपा नेत्री या किसी भी भाजपा के विधायक और सांसद के ऊपर लॉकडाउन के नियम नियम उल्लंघन करने के बाद भी डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट दो हज़ार पाँच के तहत कोई कार्रवाई नहीं की जाती है। हालांकि एक आम इंसान, एक आम आम समाज सेवी अगर कुछ करता है तो उसके ऊपर सीधा मुकदमा दर्ज करवा दिया जाता है। हालांकि अब देखते हैं कि अभी जो है सिफारिश दी गई है आई जी को, क्या मुकदमा दर्ज होता है sonali phogat के ऊपर। ये थी साक्षी सोनी की report, city twenty four channel Hisar.